Subscribe to our channel and hit the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, Creo Parametric के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज Creo Parametric में नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। एक मेरा ये टेपर्ड बार है दोस्तों, ठीक है ना, जिसका मटेरियल मैंने ऑलरेडी डिफाइन कर लिया है यहाँ पे, एसएस में है और एमएमएनएस में है, ठीक है ना। ये आप डिफाइन कर लीजिएगा पहले। Live simulation में जाएंगे, इस स्ट्रक्चर को मैंने टॉप में यहाँ फिक्स कर लिया है और मैं यहाँ पे लोड जो है आपको दे के रखा हूँ। देखिए कितना, 5000 किलो न्यूटन का लोड दोस्तों, ठीक है। और मुझे कैलकुलेट करना है कि इतना लोड देने पे इस टेपर्ड बार जो है मेरा इसमें कितना इलोंगेशन होगा, उसको कैलकुलेट करना है इस फिगर के थ्रू और प्रैक्टिकली दोनों, ठीक है। तो मैं इस सिनेरियो को लेके जाता हूँ वहाँ पे प्रैक्टिकल एग्जांपल में। ये मेरा रेक्टेंगुलर बार है जिसका डाया दी है, ये एल है और ये टेपर्ड इतना तक है कि ये लेंथ एल टू एल तक जाएगा आपका, ये मान के चलिए, ठीक है ना। ये मेरा एजम्पशन है। इसमें डाया मैंने 40 यहाँ लिया है और इस फिगर में मैंने डाया उतना ही लिया है, देख लीजिए आप, 20 है, हाइट है आपका देखिए 100 और नीचे वाला 10 है, ठीक है। 100 हो गया, नीचे वाला मैंने कैलकुलेट किया है डाया, वो 12 डिवाइड बाय 4 हो जाएगा आपका, ठीक है ना। ये कैलकुलेट जब कीजिएगा तो सिंपल कैलकुलेशन है आपका दोस्तों, ठीक है ना। फोर्स है 100 न्यूटन और यंग मॉडुलस है आपका इतना आपका मेगा पास्कल में। तो बार का जो इलोंगेशन होगा फार्मूला दोस्तों ये हो जाएगा 4 into P into length L, इस बार का जो एक्चुअल लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक, divided by P I pi, pi मतलब होगा 22 divide by 7 into D one into D two, ऊपर वाला डी वन नीचे वाला डी टू हो जाएगा, इंटू ई यंग मॉडुलस दोस्तों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये ऊपर हो जाएगा 4 22 बाई 7 जी फोर, जी फोर हो जाएगा आपका ये वाला फोर्स का मल्टीप्लिकेशन किया, और डी वन डी टू, ये तो डी का वैल्यू दिया हुआ मेरा 40, और इस हाइट पे जो डी का जो वैल्यू होगा ये D two zero point five times हो जाएगा दोस्तों आपका। देखिए ठीक है ना, जीरो पॉइंट फाइव टाइम्स आप आपका जी टू, ठीक है ना। ये डाया आपका लेंथ, इस लेंथ में आपका हाफ हो जाएगा। आप नॉर्मल ये मैथमेटिक्स से आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, ठीक है ना। और इस केस में टोटल जो आपका डिफ्लेक्शन आएगा four point one two M M में आएगा दोस्तों, ठीक है। अब मैं इस डायग्राम में मैं देखता हूँ क्या आता है, ओके करता हूँ, ओके करता हूँ और सिमुलेट करता हूँ। ये स्ट्रेस है, स्ट्रेस मुझे नहीं लेना है, मैं चाहता हूँ टोटल डिफॉर्मेशन आए। तो four point one seven two four आ रहा है सम, और यहाँ पे भी वही है four point one seven two four है। अगर ये एक्स डायरेक्शन में देखना चाहते हैं आप, ठीक है ना, तो यहाँ पे देख लीजिए डिफॉर्मेशन सम की जगह यहाँ पे एक्स निकाल लीजिए, तो एक्स फैक्टर भी नीचे मूव करेगा, नेगेटिव आ गया ये minus four point one seven two four, same आ रहा वही आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे मैं कैलकुलेट करूँगा परसेंटेज एरर, एक्चुअल मेरा ये आना चाहिए फोर पॉइंट वन टू और आया मेरा फोर पॉइंट वन सेवन, तो कितना आया वन पॉइंट टू सिक्स परसेंटेज, एकदम माइनर है। और इसमें भी अगर आप इसमें भी अगर आप स्टडी करके परफॉर्मेंस एनालिसिस में जाइएगा यहाँ और यहाँ एक्यूरेसी को आप बढ़ाइएगा, ग्राफिक्स अगर आपका ज़्यादा है तो उस केस में जो एरर रहेगा आपका वो ऑलमोस्ट जीरो परसेंट पाया जाएगा। एक्यूरेसी इसमें बहुत ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है, इस चीज़ को यहाँ पे क्लियर है। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे प्रैक्टिकल कैलकुलेशन किया और मैं यहाँ पे डायग्राम में कैलकुलेट, इसमें बड़ा जल्दी कैलकुलेट हो गया, ठीक है ना। कितना डिफॉर्मेशन आया मैंने कैलकुलेट कर लिया डायग्राम के द्वारा, मुझे फिजिकल यहाँ पे कैलकुलेशन करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। इस तरह के आप दूसरे एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, अगर आपको कुछ डाउट है इसमें आप दूसरा एग्जाम्पल फोर्स का वैल्यू या डाया का वैल्यू या लेंथ का वैल्यू आप चेंज करके देखिए या मटेरियल चेंज करके देखिए, तो आपको रिजल्ट यहाँ पे मिल जाएगा क्या नहीं दोस्तों, ठीक है। तो होप ये वाला जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। अगर किसी तरह का क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट जरूर करें। आज के लिए दोस्तों इतना ही, अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों, धन्यवाद।